हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे success secret of CEOs of billion dollar company. ये कंपनीज के सीईओज ऐसा क्या करते हैं कि एक स्मॉल स्केल business को एक लार्ज स्केल कंपनी में बदल कर रख देते हैं। इनके पीछे का विजन क्या होता है, ये किस तरह से अपने आप के बारे में और अपनी कंपनी के बारे में सोचते हैं, इस विषय पर हम बात करते हैं। सबसे पहली चीज कंसिस्टेंट एक्शन। जो विजनरी पर्सन होता है ना, वो अपने एक्शंस को कंसिस्टेंसी के हिसाब से बढ़ाता रहता है। ध्यान रखिएगा, एक स्मॉल स्केल business ओनर क्या करता है कि उसके सामने अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को सर्च करता है। लेकिन जो विजनरी पर्सन होता है, जो सक्सेसफुल पर्सन होता है, उसके सामने अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना, तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो ढूंढता है, लेकिन उस सॉल्यूशन के साथ एक कंसिस्टेंसी बनाए रखता है। जैसे स्टाफ रिक्रूटमेंट को लेकर हम लगातार स्टाफ रिक्रूटमेंट पर काम नहीं करते हैं। हमारे पास एक लिमिटेड स्टाफ होता है और जब उनमें से कुछ स्टाफ चला जाता है उसके बाद अब नया स्टाफ रिक्रूट करने का प्रयास करते हैं। लेकिन बड़ी बड़ी कंपनीज के सीईओज रेगुलर हायरिंग करते हैं, मतलब लोगों को ट्रेन करते हैं और अपनी कंपनी में काम करने का मौका देते हैं। और जैसे जैसे वो लोग अनुभवी होते जाते हैं, उनके अंडर नए स्टाफ को रिक्रूट करके अंडर ट्रेनिंग लगाकर उनको ट्रेन करते हैं और धीरे धीरे business को एक्सपेंशन की ओर ले जाते हैं। मतलब स्मॉल स्केल business ओनर की प्रॉब्लम पता है क्या है? वो हमेशा प्रॉब्लम आने पर ही सॉल्यूशन ढूंढता है, लेकिन एक सक्सेसफुल business ओनर प्रॉब्लम के आने से पहले सॉल्यूशन को तैयार रखता है, जिसके लिए जरूरत होता है कि आप कंसिस्टेंसी के साथ निरंतर काम करते रहें, प्रॉब्लम्स को लगातार सॉल्व करने के लिए अपना बैकअप तैयार करते रहें। जो लोग प्रॉब्लम को सॉल्व करने का बैकअप तैयार करते हैं वही बिलियन डॉलर कंपनी बनते हैं। Next, always have burning desire. Friend, successful लोगों की ना एक खास बात होती है कि किसी भी चीज को हासिल करने के लिए ना उनकी शॉर्ट डिजायर नहीं होती कि अभी मन किया मिल जाए तो ठीक, ना मिले तो कोई बात नहीं। उनकी डिजायर एक बर्निंग डिजायर होती है। जब तक वो चीज वो हासिल नहीं कर लेंगे तब तक निरंतर प्रयास करते रहेंगे और निरंतर प्रयास करने के लिए वो छोटे छोटे स्टेप्स को फॉलो करना शुरू करते हैं। जब वो छोटे छोटे स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो जो अचीवमेंट है छोटी छोटी वो बहुत आसानी से हो जाती है और छोटी छोटी अचीवमेंट्स को जब इकट्ठा करते हैं तो वो एक बड़ी अचीवमेंट बन जाती है। और बर्निंग डिजायर ये बात बताती है कि जब तक आप वो लक्ष्य हासिल ना कर लें तब तक निरंतर प्रयास करते रहें। इसीलिए कई बार मैं अपनी कविताओं में भी कहता हूं कि लक्ष्य कठिन हो तो पाने में मजा आता है, लक्ष्य कठिन हो तो पाने में मजा आता है, हिम्मत की हद से गुजर जाने में मजा आता है, और समंदर की अथाह गहराई पसंद है मुझे, और आसमान की अनंत ऊंचाई पसंद है मुझे, समयबद्धता के साथ जीत जाने में मजा आता है।
जो बड़ी बड़ी कंपनीज के CEOs होते हैं ना, वो जिनकी जो बर्निंग डिजायर है उसको अचीव करने की डेट एंड टाइम भी वो अनाउंस कर देते हैं, जिसकी वजह से वो समयबद्धता के साथ अपनी चीज़ों को हासिल करने के लिए लगातार प्रयास करते रहते हैं जब तक वो चीज़ आसानी से हासिल ना कर ले। इसीलिए आप भी अगर बेशुमार सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपके अंदर भी बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। And the next, learn to listen no. ना सुनने की आदत डालें, क्योंकि ना जो होता है, रिजेक्शन जो होता है ना, वो आपको आगे बढ़ने के लिए सही पाथ दिखाता है। आपको ना सुनने से ये पता लग जाता है कि मेरे काम करने के तरीके में क्या कमी है, क्या गलती है, किस में मुझे सुधार करना है, कौन कौन सी ऐसी बातें जिसकी वजह से मैंने ना सुना, ताकि आप आसानी से उसको मॉडिफाई कर पाएं और अपने क्लियर पाथ को डिफाइन करते हुए अपने लक्ष्यों को हासिल कर लें। इसीलिए ना सुनने से ना कभी ना घबराएं। जितने ज़्यादा रिजेक्शन होंगे उतनी बार आपका प्रपोजल अपडेट होगा, और जितनी बार आपका प्रपोजल अपडेट होगा उतना बेहतर प्रपोजल होगा, और जितना बेहतर प्रपोजल होगा उतनी बड़ी डील आप आसानी से क्रैक कर पाएंगे। इसीलिए learn to listen no. Next, that is don't try to do everything. एक problem small scale business owner की पता है क्या होती है? वो खुद ही अपनी कंपनी में सुपरमैन है, बैटमैन है, शक्तिमान है, और हर वो पावरफुल पर्सन है जिसके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर होती है। मतलब अपने business की सारी पावर को कलेक्टिव रूप से अपने पास रखता है। sales से रिलेटेड, marketing से रिलेटेड, प्रमोशन से रिलेटेड, एक्सपेंशन से रिलेटेड, प्रोडक्शन से रिलेटेड, प्रोसेस से रिलेटेड, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड सारी पावर उसके पास होती है। जब बहुत सारी पावर आपके पास होती है ना, तो आप कभी भी उन पावर का ठीक तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाते। इसीलिए आपको क्या करना है, आपको सारी पावर अपने पास सेंट्रलाइज नहीं रखनी, आपको सेकंड लीडरशिप जनरेट करनी है ताकि आप अपनी पावर को डिसेंट्रलाइज कर सकें, लोगों को हस्तांतरित कर सकें, और आपके द्वारा प्रतिनिधि जब उन पावर्स के साथ काम करेगा तो वो आसानी से आपके बनाए गए लक्ष्यों को हासिल करने के लिए उन पावर्स का इस्तेमाल करेगा और आपको डिजायर्ड रिजल्ट जरूर हासिल होंगे। तो इसीलिए don't try to do everything, क्योंकि एक बात और भी है, एक पर्सन मल्टी टैलेंटेड हो सकता है पर मल्टीटास्किंग नहीं हो सकता। आपको बहुत सारी चीजें तो आ सकती हैं पर बहुत सारी चीजें आप एक साथ नहीं कर सकते। मतलब अगर इस समय मैं यहाँ वीडियो में बोल रहा हूं तो मैं साथ में कार ड्राइव नहीं कर सकता, और अगर मैं कार ड्राइव कर रहा हूं तो वीडियो में नहीं बोल सकता। मतलब दोनों चीज आने के बावजूद भी आप मल्टी टैलेंटेड हो सकते हैं, मल्टीटास्किंग नहीं। इसीलिए different different task different different people पर डाइवर्सिफाई करें और आप अपने आप को फ्री रखें ताकि आप अपने विजन को आसानी से हासिल कर सकें। Next, that is don't sell products. Friend, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, एक स्मॉल स्केल business ओनर का उद्देश्य अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज को बेचना होता है ताकि वो अच्छा प्रॉफिट कमा सके। जबकि एक सक्सेसफुल कंपनी के पीछे जो होता है ना सीक्रेट, वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो क्या है, वो प्रोडक्ट सेलिंग पर फोकस नहीं करते, वो कंज्यूमर की प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को फाइंड आउट करने पर फोकस करते हैं या कंज्यूमर की नीड को समझते हुए क्या बेनिफिट उसको दे सकते हैं उस पर फोकस करते हैं, जिसकी वजह से कंज्यूमर उनके प्रोडक्ट या उनके सर्विस पर एक ट्रस्ट शो करता है और उनको आसानी से सेल करना ट्रस्ट शो करता है, जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट या उस सर्विस को बेचना आसान हो जाता है। इसीलिए कहते हैं money is the secondary, money is the by product in comparatively to the sale. अगर आप sales को फोकस करने के लिए प्रोडक्ट की क्वालिटी, सर्विसेज, कस्टमर की रिक्वायरमेंट या उसके प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को फोकस करते हैं तो आप आसानी से सेल को बढ़ा सकते हैं। इसीलिए बेचने का प्रयास ना करें। जब आप प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देंगे तो मटेरियल अपने आप बिकना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए, अगर आप अपने business में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहते हैं तो don't try to sell product to your consumer. इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी एक ऐसा बेहतर आइडिया है जिससे आपको लगता है कि हमारे बाकी व्यूअर्स या सब्सक्राइबर्स अपनी knowledge को बढ़ा सकते हैं, तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसके अलावा कोई भी प्रश्न अगर आप business से रिलेटेड पूछना चाहते हैं तो मेरा रिक्वेस्ट है वो कमेंट बॉक्स में हमसे ज़रूर पूछें। कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।